तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपने tatkal ticket book किया है और आपका tatkal ticket confirm book ना होकर वेटिंग बुक हो गया है तो दोस्तों ऐसे में आपके मन में कई सारे सवाल आ रहे होंगे। सबसे पहला सवाल कि आपका वेटिंग टिकट kitne number तक confirm होगा, दूसरा सवाल कि आप इस वेटिंग टिकट से सफ़र कर सकते हैं या नहीं, तीसरा सवाल आपके मन में ये भी आ रहे होंगे कि क्या हम इस वेटिंग टिकट को खुद से ही कैंसिल कर देंगे तो ऐसे में रेलवे द्वारा हमें कितने पैसे को refund किया जाएगा। या दोस्तों तीसरा सवाल आपके मन में ये भी आ रहे होंगे कि अगर मान लीजिए अगर हम इस वेटिंग टिकट को कैंसिल नहीं करते हैं तो दोस्तों ऐसे में क्या होगा। सो दोस्तों इन्हीं सारे सवालों पर ध्यान देते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट कर ही लेते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑल पे प्रेस कर दे, जिससे हम ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते रहते हैं जो आप सभी दोस्तों के लिए काफ़ी यूजफुल हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहला सवाल है कि वेटिंग टिकट kitne number तक confirm होता है। तो जानकारी के लिए आप जहां के लिए यात्रा करना चाहते हैं उस रूट के लिए दो से चार ट्रेनें हैं तो उस कंडीशन में उस ट्रेन में वेटिंग टिकट का confirm होना बहुत ही मुश्किल है। मान लीजिए अगर आपका वेटिंग पाँच या दस है, इससे ज़्यादा या कम भी आपका हो सकता है, तो ऐसे में आपका वेटिंग टिकट का confirm होने का चांस बहुत ही कम है। चलिए रीजन जानते हैं। जो भी व्यक्ति tatkal ticket book करता है या तो इमरजेंसी में टिकट बुक करता है या तो वह व्यक्ति टिकट बुक नहीं कर पाता है कभी, तो अचानक जाने के टाइम tatkal ticket book करते हैं। यानी कि दोस्तों साफ साफ शब्दों में कहूँ तो शादियों या त्योहारों या अन्य समस्याओं के लिए लोग tatkal ticket book करते हैं। एक जानकारी और, कंफर्म tatkal ticket का पैसा भी refund नहीं मिलता है, चाहे आप ट्रेन में सफर करें या ना करें, चाहे आप अपना टिकट कैंसिल कर दे, आपको एक रुपया भी refund नहीं मिलेगा। तो ऐसे में आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि तत्काल कंफर्म टिकट वाला व्यक्ति अपना टिकट कैंसिल क्यों करेगा। तो आप आगे समझ ही गए होंगे कि आपका वेटिंग टिकट confirm होगा या नहीं होगा। तो I hope आपका पहला सवाल का जवाब मिल गए होंगे। बढ़ते हैं सवाल नंबर दो की ओर। अगर वेटिंग टिकट confirm ना हो और वेटिंग में ही रह जाए तो ऐसे में क्या होगा। अगर दोस्तों आपका tatkal ticket waiting है तो ऐसे में आप इस टिकट से सफर नहीं कर सकते हैं। जब तक आपके पास कंफर्म tatkal ticket नहीं है जब तक आप वेटिंग टिकट से सफर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही आपके ट्रेन का चार्ट बनेगा वैसे ही आपका tatkal waiting ticket automatic cancel हो जाएगा और आपका पैसा refund मिल जाएगा। अगर आप अपना tatkal ticket काउंटर से लिए रहते हैं तो इस टिकट से आप ट्रेन में सफर कर सकते हैं, हालांकि आपको सीट नहीं मिलेगा पर यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं सवाल नंबर तीन की ओर। क्या वेटिंग टिकट को हम खुद से ही कैंसिल कर सकते हैं? ऐसे में रेलवे द्वारा हमें पैसा refund मिलेगा या नहीं? अगर मिलेगा तो कितना मिलेगा? अगर दोस्तों आपका tatkal waiting ticket है तो ऐसे में आप अपने टिकट को कभी भी कैंसिल कर सकते हैं। हालांकि अगर आप अपने tatkal waiting ticket को कैंसिल नहीं भी करते हैं तो भी आपके ट्रेन का चार्ट प्रीपेड होने के बाद आपका वेटिंग टिकट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा और आपका पैसा सात दिनों के अंदर में refund मिल जाएगा। तो दोस्तों मेरे वीडियो में सबसे ज्यादा कमेंट अक्सर ये आते हैं कि अब मैं चार्ट प्रीपेड होने से पहले ही मैं अपना tatkal waiting ticket को कैंसिल कर सकता हूँ।
तो दोस्तों मैं आपको ज़रूर कहूँगा हाँ, आप अपने वेटिंग टिकट को कभी भी कैंसिल कर सकते हैं, यानी कि चार्ट प्रीपेड होने से पहले भी आप अपने तत्काल वेटिंग टिकट को कैंसिल कर सकते हैं। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि आपको सबसे पहले आपको अपना टिकट का स्टेटस चेक कर देना है, कहीं आपका tatkal ticket confirm तो नहीं हुआ है। अगर आपका tatkal ticket confirm हो जाता है तो दोस्तों आपको एक रुपया भी refund नहीं मिलेगा कैंसिल करने के बाद। तो इसलिए आप अपना tatkal ticket का एक बार स्टेटस आप लोग जरूर चेक कर ले कि आपका टिकट वेटिंग है या कंफर्म हो गया है। अगर आपका टिकट वेटिंग के लिस्ट में रहता है तो आप लोग अपने टिकट को कभी भी कैंसिल कर सकते हैं। अगर आपका टिकट स्लीपर में है तो इस केस में आपका साठ रुपया प्लस टिकट जीएसटी कटेगा और आपके टिकट का पूरा पैसा refund मिल जाएगा। यहीं पर अगर आपका टिकट एसी में है तो इस केस में आपका पैंसठ रुपया प्लस टिकट जीएसटी कटेगा और आपके टिकट का पूरा पैसा refund मिल जाएगा।
तो आई होप ये वीडियो आप सभी दोस्तों के लिए काफ़ी यूजफुल रहे होंगे। वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी यूजफुल होता है तो वीडियो को लाइक कर दे और इसी प्रकार का लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई सा भी क्वेरी है, कोई सा भी सवाल होता है तो आप कॉमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.